आज से राजस्थान के फिजिकल डिवीजन में अब हम नई सीरीज शुरू कर रहे हैं और यह है फिजिकल डिवीजन में पूर्वी मैदानी क्षेत्र। अब इस सीरीज को हम कंटिन्यू करें और पूर्वी मैदानी क्षेत्र के संबंध में हम आगे पढ़ें तो उससे पहले मैं अपने संबंध में आपके साथ कुछ बात करना चाहता हूं। मैं वर्ष 2009 से इंस्टीट्यूशन चला रहा हूं और अभी तक हजारों विद्यार्थियों को पढ़ा चुका हूं और आपको भी ऑनलाइन क्लासेस के माध्यम से Rajasthan g.k free of cost करवा रहा हूं। मैं तीन सरकारी नौकरियों में भी रह चुका हूं, लोकल बॉडीज में भी रह चुका हूं, ऑडिट में भी रह चुका हूं, पंचायती राज में भी रह चुका हूं। लेकिन सरकारी नौकरी में रहते हुए जब मुझे जॉब सेटिस्फैक्शन नहीं हुई तो मैंने अपनी तीनों सरकारी सेवाओं से त्याग पत्र भी दे दिया, यानी तीनों सरकारी सेवाएं मैं छोड़ चुका हूं। जिस दिन मैंने Rajasthan g.k का पहला वीडियो अपलोड किया था उस दिन मैंने आपके साथ में एक कमिटमेंट की थी और मेरी कमिटमेंट ये थी कि मैं आपको Rajasthan g.k का पूरा सिलेबस, भले ज्योग्राफी हो, हिस्ट्री हो, कला संस्कृति हो, ये पूरा सिलेबस बहुत हाई लेवल का, आरएस लेवल का फ्री ऑफ कॉस्ट उपलब्ध कराऊंगा। और आज भी मैं अपनी उस कमिटमेंट पर कायम हूं और आपको free of cost high level का यह पूरा पाठ्यक्रम उपलब्ध करा रहा हूं। वो विषय वस्तु जो बाकी इंस्टीट्यूशन आपसे हजारों रुपए लेने के बाद भी आपको उपलब्ध नहीं करवाएंगे, गारंटी है मेरी, वही पाठ्यक्रम मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट उपलब्ध करवा रहा हूं। लेकिन यह करके मैं आप पर कोई एहसान नहीं कर रहा हूं, मेरी आपके साथ में कमिटमेंट थी, इसीलिए मैं यह सब कर रहा हूं। अब मैं आपसे भी थोड़ी बहुत कुछ उम्मीद, कुछ अपेक्षाएं रख सकता हूं, क्योंकि देखिए मुझे भी घंटों मेहनत करनी होती है, मुझे भी संसाधनों की आवश्यकता होती है, मुझे भी अलग-अलग बहुत सारे सोर्सेज से अध्ययन करना पड़ता है। हालांकि पिछले 9-10 वर्षों से मैं पढ़ा रहा हूं तो ये सारी जानकारी मेरे दिमाग में है और सरस्वती मां की कृपा है कि Rajasthan g.k पर मेरी अच्छी कमांड है, नेशनल जीके पर भी मेरी अच्छी कमांड है, मैथमेटिक्स और रीजनिंग पर भी मेरी अच्छी कमांड है, साइंस पर भी मेरी अच्छी कमांड है। तो ये सरस्वती मां की कृपा है। बाकी विषय भी मैं आपको उपलब्ध करवा दूंगा, लेकिन फिर भी मुझे संसाधनों की आवश्यकता होती है, मुझे भी टीम की आवश्यकता होती है। और जो मैं आपको पढ़ाता हूं तो जब ऑनलाइन क्लासेस में पढ़ाया जाता है तो मुझे पता है मेरी बात लाखों विद्यार्थियों तक जाती है, इसीलिए मुझे घंटों अध्ययन करना पड़ता है। 8, 9, 10, 11 जितनी भी किताबें होती हैं उस विषय वस्तु से संबंधित मैं उनको बहुत डिटेल से पढ़ता हूं ताकि आपको बहुत हाई लेवल की तैयारी करा सकूं। तो मैं आपसे थोड़ी बहुत उम्मीद और थोड़ी बहुत अपेक्षा ये रखता हूं, जिसके संबंध में मैं ज्यादातर वीडियोस में नहीं कहता हूं। मैं कभी भी आपको चैनल शेयर करने के लिए या सब्सक्राइब करने के लिए या लाइक करने के लिए नहीं कहता हूं। हो सकता है स्टार्टिंग में जो वीडियोस थे उनमें जरूर मैंने कुछ वीडियोस में कहा हो कि आप चैनल को शेयर या सब्सक्राइब या लाइक करें, लेकिन आप जब वीडियोस देखें तो दूसरे स्टूडेंट्स के साथ भी इनको शेयर करिए, इससे चैनल का ज्यादा से ज्यादा विस्तार होगा, ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स तक ये चैनल पहुंचेगा, चैनल का भी फायदा होगा, मेरा भी फायदा होगा और आपका भी फायदा होगा। तो इस वीडियो सीरीज को हम आगे बढ़ाएं उससे पहले मैं एक बार बता देता हूं कि किस तरीके से यूट्यूब चैनल पर जाकर आपको ये वीडियोस शेयर करने हैं। उसके बाद फिर मैं इस वीडियो सीरीज को कंटिन्यू करता हूं। तो पहले मैं एक बार यूट्यूब चैनल खोल लेता हूं। ठीक है, ये यूट्यूब चैनल मैंने खोला। तो जब आप सर्च करेंगे BHARDWAJ CLASSES तो आपके मोबाइल पर कुछ इस तरीके की स्क्रीन आएगी। आपको BHARDWAJ CLASSES पे क्लिक करना है। उसके बाद आप प्लेलिस्ट में जाइए और प्लेलिस्ट में ये जो सबसे ऊपर वाली प्लेलिस्ट है यही आप शेयर कर देना। ये तीन डॉट आपको दिख रहे हैं, शेयर पे आप दबाना। शेयर के बाद ये जो लिंक आ रहा है इसमें अलग अलग ये बॉक्स खुले हुए हैं, इसमें है कॉपी लिंक, इसको दबा देना। तो अब आपका लिंक कॉपी हो गया। अब इसके बाद आप जितने भी सोशल मीडिया ग्रुप से जुड़े हुए हैं, भले ही फेसबुक हो, व्हाट्सअप हो, ट्विटर हो, इंस्टाग्राम हो या टेलीग्राम हो, जहां जहां आप जुड़े हुए हैं वहां पर इस लिंक को पेस्ट करके और फिर शेयर कर देना। मैं केवल आपसे उम्मीद और अपेक्षा ही रख सकता हूं, आप अगर शेयर करें तो अच्छी बात है, नहीं करें तो भी कोई दिक्कत नहीं है। मैं अपना काम करता रहूंगा क्योंकि मैं आपके साथ में कमिटमेंट कर चुका हूं और कमिटमेंट की बहुत वैल्यू होती है। इसीलिए Rajasthan g.k आपको पूरा फ्री ऑफ कॉस्ट ही उपलब्ध करवा दूंगा। तो वापस अपने विषय पर आ जाते हैं, इसको तो मैं हटा देता हूं। ठीक है, तो ये अब हमारा फिजिकल डिवीजन में हम पूर्वी मैदानी क्षेत्र के संबंध में पढ़ने वाले हैं। यहां पर मैं सारा डिटेल से बताऊंगा कि ये मैदानों का निर्माण कैसे हुआ और राजस्थान का जो पूर्वी मैदानी क्षेत्र है ये गंगा और यमुना के ही मैदानों का विस्तारित रूप कैसे है, सारा सब डिटेल से पढ़ाऊंगा। लेकिन पहले एक बार उस क्षेत्र का आपको सामान्य परिचय तो दे दूं जिसके संबंध में मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूं। तो ये राजस्थान का मैप है और इसमें मैं एक बार उस क्षेत्र को हाईलाइट कर देता हूं जिसके संबंध में मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूं। तो ये जहां मैं पेन चला रहा हूं, जहां जिस हिस्से को मैं हाईलाइट करता जा रहा हूं, ये वो पूर्वी मैदानी क्षेत्र है जिसके संबंध में हम बहुत डिटेल से पढ़ने वाले हैं। ठीक उसी प्रकार से जिस प्रकार से हमने थार के डेजर्ट के संबंध में पढ़ा है, अरावली सीरीज के संबंध में पढ़ा है, और उसी प्रकार इसके संबंध में भी हम पढ़ने वाले हैं। इस हिस्से को मैं शेडो भी कर देता हूं, ये थोड़ा डार्क कर लूं। ये जो मैं शेडो कर रहा हूं ये है पूर्वी मैदानी क्षेत्र जो गंगा और यमुना और उनकी सहायक नदियों के द्वारा ही निर्मित मैदानी क्षेत्र है। इसके संबंध में हम पढ़ने वाले हैं। थोड़ा सा इसका और इंट्रोडक्शन ले लेते हैं। यह मैदानी क्षेत्र राजस्थान के पूरे क्षेत्रफल का 23% है।
कुछ सोर्सेज में आपको कुछ बुक्स में 23.3 परसेंट भी देखने को मिलेगा। तो एग्जाम में आपको दो विकल्पों में से एक ही विकल्प मिलेगा, या तो 23 परसेंट या 23.3 परसेंट, जो भी एक मिले उस पर आपको टिक करना है। तो ये पूर्वी मैदानी क्षेत्र राजस्थान के कुल क्षेत्रफल का 23 परसेंट है, अर्थात इसका एरिया 23 परसेंट और या राजस्थान की 39 परसेंट जनसंख्या यानी पी, पी यानी पॉपुलेशन निवास करती है। ठीक है, ये जो क्षेत्र है ये टेथिस सागर का अवशेष है, टेथिस सी का। अब ये टेथिस सागर क्या है, तो ये जो वीडियो सीरीज है फिजिकल डिवीजन ऑफ Rajasthan की, ये पूरी आप स्टार्टिंग से देख लेना, क्योंकि पूरा मैं आपको समझा चुका हूं। पेंजिया क्या था, पेंथालासा क्या था, कौन से युग में टूटा, अंगारा लैंड क्या था, गोंडवाना लैंड क्या था, टेथिस सी क्या था, जितने भी महाद्वीप है वो कैसे बने, महासागर कैसे बने, सारी प्लेट्स कैसे जुड़ती हुई आई, ये सारा संबंध में, इस संबंध में मैं पूरा डिटेल से बता चुका हूं। ठीक है, तो ये टेथिस सी का अवशेष है और प्लीस्टोसीन काल में यह अस्तित्व में आया था, प्लीस्टोसीन काल में। ठीक है, अब एक बार राजस्थान के और बाकी के जो भौतिक विभाग हैं, जैसे थार का मरुस्थल, अरावली सीरीज और दक्षिण पूर्वी पठारी क्षेत्र, एक बार उनके संबंध में भी हम यही जानकारी लिख लेते हैं जो हमने पूर्वी मैदानी क्षेत्र के संबंध में लिखी है, ताकि एक तुलनात्मक अध्ययन होने के साथ हमारे दिमाग में यह पूरा डाटा अच्छे से सेव हो जाएगा। तो इस पूर्वी मैदानी क्षेत्र से पहले हमने अरावली सीरीज के संबंध में पढ़ा था, उसको भी मैं जल्दी से हाईलाइट कर देता हूं। ये अरावली सीरीज, अब तो ये बहुत अच्छे से आपके दिमाग में छप गए होंगे इतना बताने के बाद। तो ये अरावली सीरीज है जहां पर मैं ये पूरा पेन चला रहा हूं ये, और इसको मैं शेडो भी कर देता हूं। अब यहां एक चीज और हमको समझ में आ रही है कि ये जो अरावली सीरीज है ये इस पूर्वी मैदानी क्षेत्र के इस दिशा में है, पश्चिम में है ना, देखो इस साइड में जो मैं ये पेन चला रहा हूं, तो इसका मतलब पूर्वी मैदानी क्षेत्र की पश्चिमी सीमा का निर्धारण भी अरावली सीरीज के द्वारा किया जा रहा है। खैर, हम एक बार तुलनात्मक अध्ययन कर रहे थे, तो जल्दी से इस अरावली सीरीज के संबंध में भी मैं लिख देता हूं, ये हट गया, ठीक है। तो अब साथ साथ आप भी बोलते रहना भैया, राजस्थान के पूरे क्षेत्रफल का ये कितने परसेंट थी? नौ परसेंट। और यहां राजस्थान की कितने परसेंट आबादी रहती है? दस परसेंट। तो लिख देता हूं ए यानी एरिया और पी यानी पॉपुलेशन। ये जो अरावली सीरीज है ये प्राचीन किसका अवशेष है? गोंडवाना लैंड का, गोंडवाना लैंड का, ठीक है साहब। और इसका निर्माण कौन से काल में हुआ था? तो क्या बताया था मैंने आपको, प्री कैम्ब्रियन युग में, प्री और कैम्ब्रियन, इतना ही लिख देता हूं, ठीक है। इस अरावली सीरीज से पहले हमने क्या पढ़ा था? ये थार का डेजर्ट, तो ये पूरा ये पीछे थार का डेजर्ट, एक मिनट में कलर चेंज करूं, ये ले लेते हैं। ये पूरा थार का डेजर्ट है, इसके बारे में भी बताया था, इसको कितने भागों में विभाजित हमने किया था, सारा बताया था। शुष्क और अर्ध शुष्क, फिर शुष्क के क्या पार्ट थे, अर्ध शुष्क के क्या पार्ट थे। तो ये जो थार का मरुस्थल है, अब इसके बारे में भी आप जल्दी जल्दी बता दो भैया, ये पूरे राजस्थान के क्षेत्रफल का कितने परसेंट है? 61.11%। यहां राजस्थान की कितने परसेंट जनसंख्या निवास करती है? 40%। तो 40% जनसंख्या यानी पॉपुलेशन, और ये हो गया एरिया। अच्छा ठीक है, ये किसका अवशेष है? टेथिस सागर का। टेथिस सागर का। ये कब अस्तित्व में आया था, कौन से युग में अस्तित्व में आया था? तो इसके संबंध में ध्यान करो, मैंने आपको बताया था कि अलग अलग सोर्सेज, अलग अलग भूगोलवेत्ता इस संबंध में हमको अलग अलग बातें कह रहे थे। ज्यादातर का यह कहना था कि परमोकार्बोनिफेरस युग तक यह हिस्सा समुद्र के नीचे था। यह भी हमको जानकारी मिली थी कि क्रिस्टेशियस काल तक या जुरेसिक काल तक और इयोसिन काल तक भी यह हिस्सा समुद्र के नीचे था। लिख दो इस बात को। क्या जानकारी थी कि परमो कार्बोनिफेरस इस समय तक यह हिस्सा समुद्र के नीचे था। इसके अतिरिक्त जुरेसिक काल तक, क्रिस्टेशियस काल तक, इयोसिन काल तक भी यह हिस्सा समुद्र के नीचे बताया गया कुछ सोर्सेज के अनुसार। इसके अलावा मैंने ध्यान करो यह भी बताया था कि एक आर्कियोलॉजिस्ट जिनका नाम था sir Cyril Fox, sir Cyril Fox, उन्होंने क्या बताया था हमको कि अपर टर्शरी युग तक यह हिस्सा समुद्र के नीचे था। कब तक? अपर टर्शरी युग तक यह हिस्सा समुद्र के नीचे था। ठीक है, ओके। ये तीनों के बारे में, इन दो के बारे में तो हम पढ़ चुके, थार डेजर्ट और अरावली सीरीज के संबंध में। पूर्वी मैदानी क्षेत्र के बारे में हमको पढ़ना है। अब एक बार मैं यहां पर ये जो दक्षिण पूर्वी पठारी क्षेत्र है, जो चौथा भाग है, इसको भी एक बार इसके भी डाटाज देख लेते हैं। ये वाला जो हिस्सा है ना, ये आउटलाइन कर देता हूं मैं, ज्यादा अच्छा समझ में आएगा। ये जो भाग है ये राजस्थान का चौथा भाग है, जिसके बार जिसके बारे में हम इस मैदानी क्षेत्र को पढ़ने के बाद में पढ़ेंगे। ये वाला क्या बोलते हैं इसको? राजस्थान का दक्षिण पूर्वी पठारी क्षेत्र। इसके बारे में भी लिख लेते हैं, तुलनात्मक अध्ययन हो जाएगा। बोलते रहो भैया, क्या क्या बताया था। इसका क्षेत्रफल राजस्थान के टोटल क्षेत्रफल का कितने परसेंट? 6.89%। कितने परसेंट आबादी निवास करती है? 11%, यानी 11% पॉपुलेशन। ये हो गया आपका एरिया। ठीक है, ये प्राचीन किसका अवशेष है? तो ये अवशेष है आपका गोंडवाना लैंड का, गोंडवाना लैंड। ठीक है, और कब अस्तित्व में आया, इसका निर्माण कब हुआ इस हिस्से का? तो इसका निर्माण हुआ था आर्कियन युग में।
आर्कियन युग में। अब ये मैं इस स्लाइड को छोटा कर देता हूं, आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो। चारों हिस्सों का एक तुलनात्मक अध्ययन हो गया। अब देखो यहां कुछ स्टूडेंट्स इस बात को लेकर कंफ्यूज हो जाते हैं कि साहब कौन सा हिस्सा प्राचीन किस भाग का अवशेष था, ये याद करने में प्रॉब्लम आती है। तो इसमें तो दिक्कत होनी नहीं चाहिए क्योंकि राजस्थान के चार भाग हैं और ये चारों भाग पुराने दो ही हिस्सों से बने हुए हैं। राजस्थान में या तो आपको टेथिस सागर का अवशेष मिलेगा या गोंडवाना लैंड का अवशेष मिलेगा। अब जो उठे हुए भाग हैं, उठे हुए भाग यानी अरावली पर्वतमाला और पठारी क्षेत्र, अरावली पर्वतमाला और दक्षिण पूर्वी पठारी क्षेत्र, ये उठे हुए भाग हैं। पर्वत और पठार ही तो उठे हुए होते हैं, तो जो उठे हुए भाग हैं वो गोंडवाना लैंड के अवशेष हैं। और इसके अतिरिक्त जो मैदानी क्षेत्र है और थार का मरुस्थल है, ये टेथिस सागर का अवशेष है। तो इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो इस सारे को तो अब मैं हटा देता हूं, ये लो भैया, ठीक है। अब हम एक बार बात कर लेते हैं कि आखिर राजस्थान के इन पूर्वी मैदानी क्षेत्रों का निर्माण हुआ कैसे। तो अब हमारे सामने ये सवाल है और इस सवाल का जवाब लेने के लिए हम चलते हैं एक इमेज की तरफ। तो ये वर्ल्ड मैप है और पिछले वीडियोस में भी मैं जानकारी जो अभी दे रहा हूं ये आपको इस प्रकार की जानकारी दे चुका हूं। तो देखिए ये वर्ल्ड मैप में जहां मैं ये पेन चला रहा हूं, ये तो है आपका यूरोप और ये जो डार्क रेड है ये वाला है आपका एशिया, ठीक है ना। और ये यूरोप और एशिया दोनों आपस में जुड़े हुए हैं, ये भारत वाला हिस्सा और ये ऊपर। अब ये दोनों आपस में जुड़े हुए हैं तो इसको हम बोलते हैं यूरेशियन प्लेट, यानी यूरोप और एशिया जुड़े हुए हैं तो यूरेशियन प्लेट। अब इस यूरेशियन प्लेट में ये वाला जो हिस्सा है ये भारत, ये हमको पता है कि ये पहले इस यूरेशियन प्लेट से जुड़ा हुआ नहीं था, ये बाद में आकर जुड़ा था। हम ये भी पढ़ चुके हैं, ये भी जानते हैं कि ये पहले पृथ्वी का स्वरूप ऐसा था, इस प्रकार से ये पूरी जो प्लेट्स हैं वो सारी इस तरीके से आपस में जुड़ी हुई थी और ये बाकी का जो चारों तरफ हिस्सा है जिसको मैं नीला कर रहा हूं, अब इसके संबंध में देखो ज्यादा डिटेल से मैं बात नहीं करूंगा क्योंकि पिछले वीडियोस में मैं बता चुका हूं, इसीलिए जितना आवश्यक होगा उतनी चर्चा कर लूंगा। तो ये जो नीला हिस्सा है ये पानी से भरा हुआ था, यानी सागर था, जिसको हमने कहा पेंथालासा। और ये जो जमीन वाला हिस्सा है बीच में ये वाला, इसको हमने कहा था पेंजिया। फिर मैंने ये भी बताया था कि कार्बोनिफेरस युग आया, कार्बोनिफेरस युग में ये हिस्सा टूटा, टूटने के बाद यहां बीच में क्रैक आया, आसपास का पानी यहां बीच में आके भर गया, उसी को हमने नाम दे दिया था टेथिस सागर। फिर मैंने ये भी बताया कि ये नीचे वाला जो हिस्सा था इसको हमने कहा गोंडवाना लैंड, ऊपर वाला जो हिस्सा था इसको हमने कहा अंगारा लैंड। ठीक है ना, ध्यान आ गया ना सारी बातें। हम्म।
अब काम की बात करता हूं वापस, इसको तो हटा दूं। ये सारी प्लेट्स हैं जुड़ी हुई हैं, इसी प्लेट में जरा देखना इंडिया कहां है। ये देखो जूम मैंने किया, ये जो मैं पेन चला रहा हूं, कलर चेंज करूं इसका, ये इंडिया और ये ऑस्ट्रेलिया, ये जुड़े हुए थे और इस प्लेट को संयुक्त रूप से कहते थे इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट। और ये किसका हिस्सा था? गोंडवाना लैंड का अवशेष था, ठीक है ना, ओके। अब बाद में क्या हुआ देखो, समय के साथ ये जो इंडियन प्लेट है ये तैरती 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 आई। वापस ध्यान देना, अच्छे से समझ लेना कि ये यूरेशियन प्लेट पूरी यहां तक थी, ये पूरी यूरेशियन प्लेट ये यहां तक थी, और ये वाला जो हिस्सा है ये इंडिया वाला, ये तैरता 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 आया और फिर टकराया इस हिस्से से। तो ऐसा था, ये यहां पर आया और इस वाली यूरेशियन प्लेट से टकराया। टकराने के बाद ये हुआ, ये विश्व की सबसे नवीन, सबसे नई पर्वतमाला बन गई और इसी पर्वतमाला को हमने नाम दे दिया हिमालय। इसके माध्यम से मैं आपको क्या समझाने का प्रयास कर रहा हूं कि राजस्थान का जो पूर्वी मैदानी क्षेत्र है वो कैसे बना, मैं ये आपको समझाना चाह रहा हूं और उसी के लिए ये सारी सब बातें आपको बता रहा हूं, ठीक है। तो देखो, जब ये इंडियन प्लेट इस यूरेशियन प्लेट से टकरा रही थी तो बीच में ये समुद्र है, कौन सा समुद्र था? टेथिस सी था, और ये टेथिस सी फ्लश आउट हो गया, ठीक है। अब पॉइंट पर आओ कि जब दो प्लेट टकराती हैं, हमको पता है दो प्लेट टकराती हैं तो इस तरीके से प्लेट्स में फोल्ड पड़ते हैं। एक प्लेट है वो नीचे जाती है, एक प्लेट ऊपर जाती है। जिस प्लेट का घनत्व कम है वो प्लेट ऊपर की तरफ जाएगी और जिस प्लेट का घनत्व ज्यादा है वो नीचे की तरफ जाएगी। ध्यान रखना, मैं घनत्व की बात कर रहा हूं, वजन की बात नहीं कर रहा, डेंसिटी की बात कर रहा हूं, ठीक है। तो अब जब मोटी मोटी बात है कि जब ये प्लेट्स टकराएंगी तो इनमें फोल्ड पड़ेंगे इस तरीके से, ये जो आपको दिख रहे हैं ये फोल्ड, ये यूं, और इनको हम बोलते हैं वलन। जो ये भाग ऊपर उठा इसको बोलते हैं अपनति, ऊपर उठने को अपनति, और जो ये भाग नीचे वाला है इसको बोलते हैं अभिनति। ये भी नई जानकारी नहीं है, पिछले वीडियोस में बता चुका हूं अपनति क्या है और अभिनति क्या है। अब हिमालय से और फिर इस अपनति और अभिनति से मैदान कैसे बने वो बात समझना। ये जब प्लेट टकराई तो ये बना आपका हिमालय। हालांकि हिमालय का एक ही भाग नहीं है, बहुत भाग है, greater Himalaya, lesser Himalaya, Shivalik range, मैं उन सब की बात नहीं कर रहा हूं, मोटी मोटी बात कर रहा हूं। तो ये हिस्सा ऊपर उठा, ये हो गया आपका अपनति, और ये आपका हिस्सा नीचे गया जो गड्ढे में गया, ये हो गया आपका अभिनति। अब ये हिमालय है, यहां से नदियां आई, ये आई। अब जब ये नदियां आई तो नदियां बहती बहती अपने साथ में बहुत सारा अवसाद भी लेकर आई, अवसाद यानी सेडिमेंट्स, और उस अवसाद को इन नदियों ने लाकर इस गड्ढे में जमा कर दिया और इसके जमा करने से ये पूरा भाग भर गया और इसी से उपजाऊ मैदानों का निर्माण हुआ। अब इसको हम समझते हैं भारत के नक्शे से। तो भारत के नक्शे पर आ जाओ, ये ध्यान देना जरा कि जब ये इंडियन प्लेट ऊपर इस यूरेशियन प्लेट से टकराई थी तो यहां पर ये पूरी हिमालय रेंज बन गई, ये बन गई हिमालय रेंज, ठीक है ना। ये भाग तो उठा हुआ था तो इसका मतलब ये तो क्या था, अपनति। और ये वाला जो हिस्सा है, ये वाला जो मैं स्ट्रेट लाइन खींच रहा हूं, ये जो भाग है ये गड्ढे में था, यानी ये प्लेट फोल्ड हो गई थी नीचे की तरफ, और इसको हमने क्या कहा था, अभिनति। अब बाद में इस हिमालय से नदियां आई तो नदियां नीली ले लो, ये नदियां आई, ये इस तरीके से, ये ये इधर भी गई, ये और भी नदियां थी, अभी बात करूंगा मैं ना, ये ये इधर से भी ये नदी आपकी आई, और ये नदियां आई और इन नदियों ने, इनकी सहायक नदियों ने इस पूरे क्षेत्र को भर दिया, उपजाऊ मिट्टी से पाट दिया पूरे एरिया को, और इसके कारण इन मैदानों का निर्माण हुआ जिनको हम कहते हैं उत्तर भारत के मैदान। अब इस उत्तर भारत के मैदान के संबंध में तो मैं पूरी बात नहीं करूंगा क्योंकि हमारा ये जो वीडियो है ये इंडियन ज्योग्राफी नहीं है, Rajasthan geography का चल रहा है। लेकिन जब मैं इंडियन ज्योग्राफी पढ़ाऊंगा तब इसके संबंध में और ज्यादा डिटेल से बात करूंगा, लेकिन अभी केवल उतनी बात करूंगा जितनी यहां आवश्यक है, ठीक है। थोड़ा सा और ध्यान देना, अभी मैं इसको कनेक्ट कर दूंगा राजस्थान के उन मैदानों से, ठीक है ना। तो भैया ध्यान देना, ये जब हिमालय से नदियां आई तो ये कुछ नदियां आई, जैसे आपके इस साइड में नदी आई आपके एक गंगा, ये गंगा गई बहती हुई, और यहां पे गंगा की भी ये सहायक नदियां हैं, जैसे आपकी यमुना हो गई, इसके अतिरिक्त घाघरा हो गई, सोन नदी हो गई, ताप्ती नदी हो गई, और भी बहुत सारी नदियां हैं, ये आपकी गंगा की। इसके अतिरिक्त सिंधु नदी, सिंधु की सहायक नदियां हो गई आपके, जैसे सतलज हो गई, ब्यास हो गई, रावी हो गई, चिनाब हो गई, झेलम हो गई, ये आ गई, ठीक है। ये यहां पर अरावली सीरीज, अलग कलर ले लो अरावली के लिए, ये अरावली पर्वतमाला, और ये हो गई ऊपर ब्लैक से ये आपकी हिमालय रेंज, ठीक है। ये हिमालय से ये नदियां निकल के आई, ये फिर से ब्लू कर देते हैं नदियों को, ये अलग अलग आपकी ये ये नदियां आ गई। अब देखो इन नदियों ने क्या किया, ये जो उत्तर का भाग था, उत्तर भारत का, इस भाग को इन नदियों ने अपने लाए हुए अवसाद से भर दिया, पाट दिया, ये गड्ढा भर गया और इसके कारण ही ये उत्तर भारत के मैदान बन गए। यहां एक बात और समझना कि ये अरावली सीरीज है, तो अरावली सीरीज के एक और तो सिंधु नदी और इसकी सहायक नदियां बह रही हैं और दूसरी ओर गंगा और उसकी सहायक नदियां बह रही हैं, और इसके अतिरिक्त अरावली सीरीज स्वयं भी क्या करती है, नदियों को अलग अलग क्रम में विभाजित करने का काम करती है। बताया था मैंने आपको कैसे, ये अरावली ये क्या करती है, अपने पूर्व की नदियों को तो इधर भेज देती है और पश्चिम की नदियों को इधर अरब सागर में भेज देती है और इन नदियों को बंगाल की खाड़ी की ओर भेज देती है, तो इनको भी विभाजित करने का काम करती है। इसीलिए अरावली को हमने क्या कहा था, जल विभाजक रेखा। क्लियर यहां तक? ठीक है। अब विषय यह था कि ये जो नदियां थी, गंगा और इसकी सहायक नदियां, इन्होंने जो मैदान बनाए, तो इनके द्वारा बनाए गए मैदानों से राजस्थान के पूर्वी मैदान का क्या संबंध है? तो गौर से सुनना कि राजस्थान के जो पूर्वी मैदान हैं वो गंगा, यमुना अर्थात गंगा और उसकी सहायक नदियों के द्वारा बनाए गए मैदानों के ही विस्तृत रूप हैं। कैसे? राजस्थान के मैप पर आओ, ये राजस्थान का मैप है और राजस्थान में ये हो गई हमारी अरावली श्रृंखला। जल्दी से बना देता हूं, ये अरावली श्रृंखला, ये इधर से ये हो गई आपकी अरावली श्रृंखला, ठीक है। अरावली श्रृंखला के बाद हम बात करते हैं यहां इधर ये आपकी एक नदी आती है यमुना नदी, ठीक है। राजस्थान से एक नदी जाती है ये वाली चंबल नदी, ये गई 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 यमुना से मिली, ठीक है। एक नदी है बनास नदी, राजसमंद, चित्तौड़, भीलवाड़ा, अजमेर, टोंक, सवाई माधोपुर, और ये मिल गई किससे? चंबल नदी से। इसके अतिरिक्त बहुत सारी नदियां <coughs> सॉरी बहुत सारी नदियां हैं जो बनास की भी सहायक हैं, जैसे ये मैं बनाता हूं। बहुत सारी नदियां हैं जो आपकी चंबल की भी सहायक हैं, ठीक है। तो यमुना नदी, यमुना की सहायक नदी, अर्थात मुख्य रूप से अगर मैं बात करूं, ये यमुना भी किसकी सहायक है? है तो गंगा की ही सहायक, ये गंगा।
गंगा की सहायक है। तो गंगा की इन सहायक नदियों ने इस पूरे मैदानी क्षेत्र का निर्माण कर दिया। इसीलिए राजस्थान का ये जो पूर्वी मैदानी क्षेत्र है ये गंगा और उसकी सहायक नदियों के द्वारा निर्मित मैदानों का ही फैला हुआ रूप है। बात आ गई समझ में यहां तक? ठीक है। अब मैं थोड़ी सी ये चर्चा करना चाह रहा था आपके साथ इस विषय को और आगे बढ़ाने से पहले कि राजस्थान के इस मैदानी क्षेत्र को कितने भागों में, कितने बेसिन में डिवाइड कर सकते हैं। उससे पहले मैं ये चर्चा करना चाह रहा था कि जब ये नदियां हिमालय से निकलती हैं और अलग-अलग क्षेत्रों में जाती हैं तो ये अलग-अलग भौगोलिक क्षेत्रों का निर्माण करती हैं और उन क्षेत्रों को हम अलग-अलग नामों से जानते हैं। जैसे किसी को कहते हैं भाबर, किसी को कहते हैं तलाई, किसी को खादर, किसी को रेह या कल्लर कहते हैं, किसी को बांगर कहते हैं, किसी को खूड़ कहते हैं। तो ये सब क्या है, एक बार इसको समझते हैं। इंडिया का मैप कहां है? ये इंडिया का मैप आ गया, इससे समझो। तो ये तो है भैया आपकी हिमालय रेंज, और हिमालय में मैं ये दक्षिण वाली रेंज डिवाइड कर रहा हूं, शिवालिक रेंज, ठीक है ना। ये रेंज मैंने डिवाइड की और ये है शिवालिक। हिमालय की पहाड़ियां हैं, हिमालय रेंज की पहाड़ियां हैं, शिवालिक की पहाड़ियां, शिवालिक रेंज, ठीक है। यहां से जब नदियां निकलती हैं, ये नीले रंग की जब नदियां निकली तो देखो जब ये सीधे नदियां इस पहाड़ी क्षेत्र से निकलती हैं तो क्या होता है समझना। जब ऊपर पहाड़ों पर ये नदियां बहती हैं तो पहाड़ों में ढाल होते हैं, वहां स्लोप जो है, ढलान जो है बहुत ज्यादा होता है, और जितना ज्यादा ढलान होगा नदी उतनी तेजी से ही प्रवाहित होगी, ठीक है। तो ज्यादा ढलान या ज्यादा ढाल होने के कारण इस पहाड़ी क्षेत्र में नदियां बहुत तेजी से बहती हैं, तो उनका वेग बहुत ज्यादा होता है। इसी के कारण वो चट्टानों को काटती हैं, घिसती हैं, तोड़ती हैं। तो इन चट्टानों को घिसते हुए, काटते हुए, तोड़ते हुए अपने साथ लेकर आ जाती हैं, क्योंकि नदियां पहाड़ों में जवान होती हैं, युवा होती हैं, बहुत ताकत होती है उनमें ढलान के कारण, ठीक है। ये सारा पहाड़ कंकड़ यहां नीचे आके इकट्ठा हो जाता है। ये अलग कलर से बना देता हूं, ये एक मिनट, ये ब्लू ले लेता हूं मैं। ये कंकड़ मैंने बना दिए। तो ये जो पहाड़ी थी, ये जो शिवालिक रेंज है, इसके नीचे, नीचे अर्थात ये कौन सी दिशा हो गई, दक्षिण, ठीक है। तो इसके दक्षिण में, इस पहाड़ी के पैरों में, या जिसको हम बोले फुट हिल्स, या पहाड़ी जहां खत्म होती है उसी को कहते हैं पहाड़ी के पैर, ठीक है। वहां पर ये कंकड़ पत्थर रहेंगे। अब इन कंकड़ पत्थरों में जब नदी बहेगी तो इनके नीचे बहेगी। ज्यादातर नदियां इस क्षेत्र में जब बहती हैं तो नजर नहीं आती हैं, वो बहती तो हैं लेकिन उन कंकड़ों के पत्थरों के बीच में बहती हैं, नीचे बहती हैं। ध्यान करो, कभी आपने नदी के किनारे देखे हो या गोल गोल पत्थर देखे हो तो वो कैसे बनते हैं, नदी पत्थरों को, चट्टानों को घिस घिस के घिस घिस के गोल कर देती है, और इसी प्रकार की ये चट्टानों का एक क्षेत्र बन जाता है। ये रहा, ये देखिए, ये रहा, ये मैंने बना रखा। यहां पर ये जो रेंज दिख रही है ये शिवालिक मान लो, ये इसके नीचे फुट हो गया, ये ये फुट हिल्स, यानी कि इस पर्वत के पैरों में ये इस तरीके से एक कंकड़ आपको दिख रहे हैं। तो नदी, ज्यादातर नदियां, सारी नदियां नहीं, ज्यादातर नदियां इस क्षेत्र में अदृश्य हो जाती हैं, अर्थात आपको नजर नहीं आती हैं। और इस प्रकार के क्षेत्र को कहते हैं भाभर। क्या कहते हैं? भाभर। कहां है ये शिवालिक के दक्षिण में, ठीक है। विशेषता क्या है इस क्षेत्र की? इस क्षेत्र में अधिकतर नदियां अदृश्य हो जाती हैं। तो नदियां कैसी हो जाती हैं? अदृश्य। अच्छा, यहां अगर कोई आपसे कहे खेती कर लो, कर लोगे क्या यहां जाके खेती? हो ही नहीं सकती। कैसे करोगे खेती इन कंकड़ पत्थरों में, कैसे खेती होगी? तो खेती के लिए यह स्थान, खेती के लिए मैं आगे लगा दूं क्रॉस, यानी कि उपयुक्त नहीं है, अच्छा स्थान नहीं है खेती के लिए, ठीक है। वापस पिछली इमेज की तरफ आ जाओ, कहां गई? ये रही। तो ये शिवालिक रेंज थी, इसके दक्षिण में नीचे गए तो भाबर आ गया, और भाबर के भी अगर आप नीचे जाओगे दक्षिण में, तो अब मैं कलर चेंज करूं, ये मैं ले लेता हूं ब्लैक। यहां क्या होगा, इन भाबर के दक्षिण में यानी भाबर के नीचे, तो दिशाएं भी ध्यान रखना, यहां पर नदियां फिर से आपको जमीन के ऊपर नजर आने लग जाती हैं। क्यों? क्योंकि यहां चिकनी मिट्टी का क्षेत्र है, कंकड़ पत्थर है नहीं, इसके कारण नदियां अब आपको जमीन के ऊपर नजर आती हैं। तो ये जो पूरा एरिया है, ये पूरा क्षेत्र दलदली नजर आता है। ये इमेज देखो, ये वाला जो दिख रहा है, इसको बोलते हैं मार्शी लैंड या दलदली क्षेत्र। और जैसे आपने इस पिछले वाले को भाबर कहा था, ऐसे ही इस क्षेत्र को कहते हैं तराई, ठीक है साहब। तो भाबर के दक्षिण में यह भाग आता है, दलदली क्षेत्र है, और इसको कहा जाता है तराई। यहां पर बहुत पानी है, दलदल भी है, तो इसके कारण ये वाला जो क्षेत्र है ये कृषि के लिए अच्छा क्षेत्र है। और यहां पर गन्ने की और चावल की बहुत अच्छी खेती की जा सकती है, गन्ने की और चावल की। इसके अतिरिक्त पानी भी है, पेड़ पौधे भी बहुत हैं, तो ये जो क्षेत्र है ये जैव विविधता के लिए बहुत अच्छा है। यहां आपको बहुत प्रकार के अलग-अलग प्रकार के जीव देखने को मिलेंगे, बहुत सारे जीव जंतु आपको मिलेंगे। क्लियर बात आई समझ में? अब इसके बाद मैं बात करता हूं बांगर और खादर की। तो समझना, एक स्टोरी से समझ लेना। जैसे ये नदी है, ये नदी है, ठीक है, और इस नदी को मैं बनाता हूं यहां पर, ये नदी इस क्षेत्र में बह रही है, नदी जब बहती है तो हमको पता है कि ये अपने साथ में बहुत सारा बहुत सारा अवसाद लेकर आती है। वो जो अवसाद है उसमें बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं, वो बहुत उपजाऊ होता है कृषि के लिए। तो नदी क्या करती है, अपने आसपास के किनारे में इस उपजाऊ मृदा को, उपजाऊ मिट्टी को जमा कर देती है। अब नदी जो मिट्टी लेकर आई उसको कहते हैं जलोढ़ मृदा। जलोढ़ मृदा या कछारी मिट्टी या एलुवियम सॉइल उसको हम कहते हैं। कृषि के लिए बहुत अच्छी है, उपजाऊ है, ठीक है। लेकिन बाद में क्या हुआ कि इस नदी ने अपना मार्ग बदल लिया। अब मार्ग बदल लिया तो अब ये नदी यहां से तो मैं हटा देता हूं, और ये नदी अब मान लो यहां बह रही है, इस क्षेत्र में यहां बह रही है, इस जगह बह रही है। तो अब जो ये नदी है अगर इसमें बाढ़ आएगी तो बाढ़ आने के बाद ये नदी क्या करेगी, यहां इस आसपास के क्षेत्र में उस जलोढ़ मृदा को, अर्थात उस नवीन जलोढ़ मृदा को, नई जलोढ़ मृदा को इकट्ठा कर देगी। तो ये वाला जो क्षेत्र है ये कृषि के लिए बहुत अच्छा क्षेत्र है, इसमें बहुत पोषक तत्व हैं और यहां खाद की कोई कमी नहीं है। तो इसको तो हम कहेंगे खादर, यहां लिख देता हूं खादर, ऐसे आप ध्यान रख सकते हैं। ये तो हो गया खादर, यानी कृषि के लिए बहुत अच्छा है, नवीन जलोढ़ मृदा है। नवीन का मतलब नई और जलोढ़ मृदा का मतलब, एक मिनट ये कोमा हटाऊं, नवीन जलोढ़ है यानी नवीन का मतलब हो गई नई और जलोढ़ यानी जो नदी ये मृदा लेकर आई है जलोढ़ है। लेकिन इस पुरानी का क्या हुआ, ये जो जलोढ़ मिट्टी थी जो पहले कभी नई थी, नवीन थी, लेकिन अब धीरे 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 क्या हुआ, ये जो क्षेत्र है ये नदी के मार्ग में नहीं है या नदी के तल से बहुत ऊंचाई पर है, इसीलिए बाढ़ आने पर भी नदी का पानी यहां तक नहीं पहुंच पाता। अब नदी का पानी यहां नहीं पहुंच पाता तो नदी जो है वो यहां पर नई जलोढ़ को, नवीन जलोढ़ को इकट्ठा ही नहीं कर पाएगी और धीरे धीरे ये जो पुरानी जलोढ़ मिट्टी थी ये वाली, ये इतनी उपजाऊ नहीं रह जाएगी। जो नवीन या नई जलोढ़ मृदा है ये वाली, ये तो उपजाऊ है, लेकिन ये पुरानी जो जलोढ़ मृदा है ये उपजाऊ नहीं रहेगी और इसको हम कहेंगे खादर। बात समझ में आ गई, सॉरी बांगर। तो बांगर में बै है, बै यानी बेकार, और खादर में खाद। खाद का मतलब क्या होता है, फर्टिलाइजर या उर्वरक जिसको हम बोलते हैं। तो खाद का मतलब ये हो, क्या होता है कि कृषि कार्यों में जब हम खाद डालते हैं पेड़ पौधे में तो इसीलिए डालते हैं ताकि उनका विकास जल्दी हो। तो खादर में खाद का मतलब अच्छा उपजाऊ और बांगर में बै, बै का मतलब बेकार। बात आ गई समझ में। कुछ शब्दों को और समझना।
कि यहां पर ये जो बांगर मृदा है, मैं इसको तो हटा दूं, बांगर समझ में आ गया ना, जो बेकार है, कृषि के लिए उपयुक्त नहीं है, अच्छी नहीं है। तो होगा क्या, धीरे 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 ये बांगर मृदा मैं बनाता हूं, ये बांगर हो गई, या इमेज लगाई मैंने, चलो कोई नहीं, ये समझो, मान लो ये एक क्षेत्र है और ये है बांगर का क्षेत्र, ठीक है। अब क्या होगा, जब हवा चलती है तो हवा अपरदन करती है और हवा इस बांगर का जो मुलायम भाग है उसको तो उड़ाकर ले जाएगी, अर्थात इसका अपरदन कर देगी, और हमारे सामने केवल कठोर भाग रह जाएगा, यानी आपको केवल इसका कठोर भाग ही नजर आएगा। तो जब बांगर के मुलायम भाग का अपरदन हो जाए और केवल कठोर भाग आपको नजर आए तो उसको कहा जाता है भूड़। क्या कहते हैं? भूड़। अब यही बांगर से एक और शब्द मैं आपको समझाता हूं, और वो है रेह या कल्लर। इसको भी समझना। मान लो आप किसी ऐसे क्षेत्र में रह रहे हैं जहां बांगर क्षेत्र है। बांगर यानी कि पहले नदियां उपजाऊ मिट्टी छोड़ गई थी, लेकिन अब वो क्षेत्र ज्यादा उपजाऊ नहीं है, तो ये बांगर का क्षेत्र है, ठीक है। और होता क्या है, जैसे हरियाणा, पंजाब, Rajasthan में ये जो बांगर का क्षेत्र है, अगर आप इसमें खेती कर रहे हैं और बार बार सिंचाई करते जाते हैं, करते जाते हैं, करते जाते हैं, आपने नोटिस भी किया होगा कि जब बार बार हम सिंचाई करते हैं तो खेत में एक नमक की परत सी आकर जम जाती है, व्हाइट कलर की सफेद परत जम जाती है, और उसी सफेद परत को कहते हैं रेह या कल्लर। रेह या कल्लर। बात समझ में आ गई? थोड़ा सा और ध्यान देना, यहां पर मैंने जो ये बताया आपको खादर और बांगर, समझ में आ गया ना अच्छे से, क्या है खादर क्या है बांगर। खादर जो उपजाऊ है, बांगर जो उपजाऊ नहीं है। ये बांगर, बांगर भी वैसे जलोढ़ मिट्टी से ही बनता है, लेकिन पुराना हो जाता है। ये जो खादर का क्षेत्र है, तो अगर आप पंजाब साइड में जाएंगे तो वहां पर इसको कहा जाता है बेट। खादर के जो मैदान है उसको कहते हैं बेट। और ये जो बांगर है, इस बांगर को कहा जाता है धाया। क्लियर है? तो पंजाब में बांगर को कहते हैं धाया और खादर को कहा जाता है बेट। क्लियर? ओके। तो यहां तक ये सारी बात आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी जो मैंने आपके साथ में चर्चा की कि कौन सा पूर्वी मैदानी क्षेत्र है, और फिर उसकी मैंने बाकी क्षेत्रों के साथ में तुलना की, और ये मैदानी क्षेत्र गंगा और यमुना के मैदान का ही विस्तृत रूप कैसे है ये मैंने आपके साथ चर्चा की। और इसके बाद फिर हमने ये डिस्कस किया कि जब ये नदियां बहती हैं तो अलग-अलग भौगोलिक क्षेत्रों का भी निर्माण करती है और उन सबको किन अलग-अलग नामों से जाना जाता है। ठीक है, अब अगले वीडियो में हम बात करेंगे कि राजस्थान का जो पूर्वी मैदानी क्षेत्र है इसको कितने भागों में विभाजित किया जा सकता है और हर भाग की क्या विशेषता है। बाकी सब देखते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद, thank you.